हेलो दोस्तों, welcome back at Formula Based Trader, a journey of learnings to excel your earnings. जो भी नए लोग हैं उनको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बहुत ज़रूरी है। आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हो जो आपकी ट्रेडिंग जर्नी को प्रॉफिटेबल बना सकती हैं। और जिनको भी टेलीग्राम और इंस्टाग्राम ज्वाइन करना है वो डिस्क्रिप्शन से दिए हुए लिंक से ज्वाइन करेंगे, नहीं तो आपके साथ में फ्रॉड हो सकता है। तो बात कर लेते हैं मंडे को मार्केट कैसी रह सकती है। 4 सितंबर 2023 को देख लेते हैं। मार्केट ने आज बहुत अच्छा मूव दिया अपसाइड के लिए। हमने क्या करा वो मैटर करता है। हमने देखो एक ट्रेड लिया यहाँ से 43,959 से अपसाइड को इसने ब्रेक करा, हमने ट्रेड करा और हमने इस रनिंग कैंडल पे एग्जिट कर लिया। हमारा कोई मकसद नहीं था कि हमें ये ट्रेड चाहिए, नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए। हम एग्जिट हो गए, उसके बाद हमने कोई ट्रेड नहीं लिया। यहाँ पे एक मेरा प्लान था कि हम डाउन साइड के लिए ट्रेड लेंगे, 44,184 से डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। अगर ये ब्रेक करता है और सस्टेन होता है देन वी कैन प्लान। ये सीधी कैंडल थी, इसने ब्रेक करना तो दूर की बात है, इसने मुड़ के भी नहीं देखा पीछे। हमने कोई ट्रेड नहीं लिया क्योंकि ये ऊपर की ना मूव मेरे को समझ नहीं आया, ना इसका कोई लॉजिक समझ आया। ये बात हम करेंगे जब हम nifty की डिटेल डिस्कशन करेंगे। एक ट्रेड किया क्योंकि हम वैसे भी मार्केट 500 पॉइंट भाग रही है, 1000 पॉइंट भाग रही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें फ़र्क पड़ता है हमारे हिस्से में क्या आया। देखो ये इसने बॉटम बनाया, यहाँ से मार्केट ने सीधा मूव शुरू करा, वन साइडेड मूव था यहाँ तक। अब ये मूव वैलिड है या इसमें क्या लोचा है वो देख लेते हैं। परसों क्या हुआ, न्यूज़ आती है, सडनली फॉल हो जाती है मार्केट। कल एक्सपायरी थी, वैसे ही झुलाती रही। आज मार्केट ने अच्छा खासा मूव दिया। ये इसका ब्रेक इवन पॉइंट था ट्रिपल फोर वन फोर। आप ये रिकवरी देख रहे हो, यहाँ से वेडनेसडे को फॉल शुरू करा, सडनली न्यूज़ आती है, डाउन साइड का, डाउन साइड का फॉल शुरू करा, यहाँ तक हॉल्ट करा, बीच में घुमाया, कल एक्सपायरी थी बीच में रहा और आज सडनली अपसाइड का मूव दे दिया। अब मंडे को कैसे प्लान करेंगे, क्लोज हुआ है 44,414 के और 44,355 के बीच में जो छोटा सा एक ट्रैप जोन टाइप का बना है, यहाँ पे आके क्लोज हो गई है मार्केट, जो इसका सेटलमेंट प्राइस आया है, राइट। अब हम जो ट्रेड करेंगे, पहली बात तो ये, अगर ये इसका ब्रेकआउट देगा अपसाइड को 44,556 का अपसाइड को ब्रेकआउट देगा, तब आप अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। याद होगा मैंने बहुत पहले बोला था कि अपसाइड के लिए हर्डल्स काफ़ी हैं। तो कल मार्केट, जैसे मान लिया मंडे को मार्केट निकलेगी भी तो बहुत फंस फंस के, फंसा फंसा के साइडवेज होके निकलेगी। मान लिया एक घंटा यहाँ बिताया, एक घंटा यहाँ बिताया, तो हम bank nifty में फिलहाल अवॉइड करना, क्योंकि क्या होता है कि जैसे मान लीजिए वैलिड हॉल्ट है, मार्केट यहाँ से रुक रुक के जब इसको पार करेगी फिर बहुत बड़े बड़े टारगेट हैं। जब मान लिया मार्केट ने इस हॉल्ट को पार कर लिया, गैप अप ओपन होती है, यहाँ सस्टेन होती है, तो ये नहीं सोचना है कि इतना बड़ा गैप अप हो गया अब गिर जाएगी मार्केट, नहीं, यहाँ सस्टेन करेगी, हम अप साइड के लिए प्लान करेंगे 45,000 तक।
अगर मान लिया यहाँ पे होती है डाउन साइड का ट्रेंड करती है शुरू, तो हमारे लिए टारगेट हैं अच्छे खासे टू थ्री हंड्रेड पॉइंट्स यहाँ तक के हैं। इसके बाद में ये एक छोटा सा एरिया है forty four thousand five nine तक का डाउन साइड के लिए, और इसको अगर ब्रेक करता है तो वही forty three thousand nine four nine. अगर इस बॉक्स को ब्रेक करती है, अप साइड को ट्रेड करती है, तो आपके लिए सिर्फ एक ही टारगेट बनता है अच्छा, forty four thousand five two four का एक टारगेट बनता है। और इसको ब्रेक करती है, सस्टेन करती है तो अराउंड forty four thousand six hundred का। इसके बाद में ऊपर अगर मार्केट जाती भी है तो बहुत फंस फंस के यहाँ से तो बहुत हाई चांस है forty four thousand six thirty three से रिवर्सल के। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ, फिफ्थ सितंबर से पहले पहले जिसको भी फार्मूला एक्सेस ग्रुप में आना है, ज्वाइन करना है, जो हम लर्न करने वाले हैं, जो हम सीख रहे हैं, जो सीखेंगे, तो आप उससे पहले एंट्री ले लो। फिफ्थ सितंबर के बाद में क्लोज है सबके लिए, सिर्फ वो तीन चार लोग रहेंगे जिन्होंने ऑलरेडी कमिट कर दिया है कि हम सात आठ के बाद में ज्वाइन करेंगे, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, बाकी और सबके लिए बंद रहेगा। फिर नेक्स्ट बैच जब भी आएगा, जब कभी आएगा, तब हम उसकी बात करेंगे। जितने हैं वो परफेक्ट होंगे, उसके बाद में नेक्स्ट बैच आएगा। अप साइड के लिए अच्छे मूव आएंगे forty four thousand seven four three के अप साइड में, फिर आपके पास में थ्री हंड्रेड पॉइंट का मूव है अप साइड के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। जिसने भी आप आज लेवल्स के हिसाब से ट्रेड किया होगा bank nifty में, सिर्फ लेवल्स को देख के, तो उसको डैम श्योर PROFIT हुआ होगा, क्योंकि ब्रेकआउट मिल रहे थे, ट्रेड मिल रहा था। और डाउन साइड के लिए आपका वही है कि अगर यहाँ से ब्रेक करा तो आपको दोबारा से forty three thousand nine four nine फिर से दिख जाएगा आराम से, कोई बड़ी बात नहीं है डाउन साइड के लिए। बात करते हैं nifty की। nifty ने शुरुआत करी अपनी 19,260 से शुरू करता है ये अप साइड का ट्रेंड। जो भी nifty में स्ट्रेटजी के हिसाब से प्लान करता है, ट्रेड करता है, वो PROFIT में ही रहता है। एक सेटअप को फॉलो करते ना आप, ब्लाइंडली उसको फॉलो करो, एक दिन हिट होगा, दो दिन हिट होगा स्टॉप लॉस, तीन दिन हिट होगा, पर सात दिन आपकी फेवर में जाएगा। सस्टेन करा बहुत अच्छे तरीके से, इसका ब्रेकआउट है, मैं आपको बता रहा हूँ कैसे ये लॉन्ग टर्म के लिए काम आते हैं ये ब्रेकआउट। ये जो ब्रेकआउट था ना इसका, ये ब्रेकआउट सबसे अच्छा ब्रेकआउट था। मार्केट इस एरिया को रिस्पेक्ट देगी, अब 19,350 को रिस्पेक्ट देगी। और याद होगा आप लोगों को कहा था कि जब भी nifty 19,350 के ऊपर सस्टेन करेगी तभी हम nifty में bullish होंगे, क्योंकि वैक्यूम था, यहाँ पे मार्केट रुक रही थी, रुकने के बाद में आज इसने ब्रेकआउट दे दिया अपसाइड को और अच्छी खासी रैली दी। ऑलमोस्ट इस ब्रेकआउट के बाद में भी हंड्रेड प्लस पॉइंट की रैली अपसाइड के लिए दी।
उसके बाद में क्लोज हो गया कहाँ पे आके 19,422 के पास आई है क्लोजिंग, जस्ट इसके ऊपर, बट ये 19,435 दिखाता है, ये गलत है, ये सेटलमेंट के बाद क्लोज जो आया है वो नीचे है और नीचे है, बट सपोर्ट के ऊपर है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हम मंडे को कैसे प्लान करेंगे? ये ब्रेकआउट बहुत अच्छा था, अपसाइड को ट्रेड करा, बहुत सही है, बट आपको मंडे को अगर अपसाइड के लिए प्लान करना है, इस पे समझेंगे आराम से, इस पे समझेंगे वीकली बेसिस पे समझेंगे आराम से, ज़रूरी है समझना। अगर मान लिया आपको nifty में अपसाइड के लिए ट्रेड ढूंढना भी है, अब मंडे की बात कर रहा हूं मैं, आप 19,386 के आसपास से अपसाइड के लिए पहले ट्रेड आप ढूंढ सकते हो। बाई चांस यहाँ पे आप ट्रेड ट्रैप होते हो और आपका स्टॉप लॉस हिट होता है, अपसाइड की बात कर रहा हूं मैं, 19,386 से आप अपसाइड का ट्रेड ढूंढेंगे, यहाँ पे आपको मार्केट मिलेगी। तो इफ बाई चांस आपका छोटा सा 10-12 पॉइंट का अगर स्टॉप लॉस हिट होता है, एग्जिट हो जाना, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप या तो इसी के ब्रेकआउट का वेट करना या फिर यहां पे आएगी जब, जब भी आपको 19,343 के आसपास nifty अब मिलेगी तो ऐसा नहीं होगा कि वो यहाँ सडनली ब्रेक कर जाएगी, नहीं कर पाएगी। यहाँ से कम से कम बाउंस होके आपको एक 20-30 पॉइंट का मूव तो देगी देगी। डाउन साइड के लिए आप इनफैक्ट यहाँ से प्लान करोगे, आप डाउन साइड के लिए एक सेकेंड, और 19,333 के नीचे अगर मान लिया डाउन साइड के लिए प्लान करो, पहली बात तो ये ब्रेक करना ही मुश्किल है, थोड़ा सा टफ है। अगर डाउन साइड के लिए ट्रेड भी करोगे तो 19,333 के बिलो ही प्लान करोगे, और वो भी छोटे से टारगेट 19,311 के लिए, फिर इसको ब्रेक करेगी तो डाउन साइड के लिए है, बट इतना नहीं सोचते हैं अभी। या तो 303 तक डाउन मैक्सिमम प्लान कर सकते हैं, या फिर अप साइड के लिए। अप साइड के लिए हमारे पास 19,500 first target, 19,555 second target up side के लिए मंडे को ही मार्केट दिखा सकती है। और अगर आपको याद होगा 19,585 मैंने एक ऐसा नंबर बोला था, इसके ऊपर मार्केट जाएगी तभी मैं bullish में आऊंगा। ये बिल्कुल अभी bullish मूवमेंट है क्योंकि 250-300 पॉइंट का है, 585 तक या 600 राउंड फिगर में रख लो, 588 है वैसे एग्जैक्ट नंबर जो 19,588 है जो एग्जैक्ट नंबर है, वहां तक मार्केट को मैं bullish नहीं मानूंगा, वहां तक मैं सिर्फ और सिर्फ सेफली ट्रेड कर सकता हूं लेवल्स के हिसाब से कि ठीक है यहां से मार्केट और 50 पॉइंट का मूव ले लिया, 40 पॉइंट का मूव ले लिया, इससे ज़्यादा नहीं सोचूंगा। डाउन साइड के लिए आपको बता ही दिया, अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो डाउन साइड के लिए हम, अ, 19,303 तक मैं मैक्सिमम सोच सकता हूं अगर यहां तक आएगी मार्केट। बाकी टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब समझते हैं हम डिटेल में। डिटेल में देखो, ये आपके सामने नेकेड चार्ट है, डे का चार्ट है nifty का।
बहुत अच्छे समझना। अप मोमेंटम कैसे था? ये बड़ी कैंडल, ये बड़ी कैंडल, ये बड़ी कैंडल, डे की कैंडल, बड़ी कैंडल को कंसीडर कर रहा हूँ मैं। ये आया। डाउन साइड कहाँ से आया? ये एक ग्रीन कैंडल बनी थी ट्वेंटी जुलाई को अप साइड के लिए। इसके बाद में क्या हुआ? इसके बाद में ये बड़ी कैंडल रेड, ये बड़ी कैंडल, ये बड़ी कैंडल। अब ये क्या है? ये मैंने नहीं किया कुछ नहीं, ये ये मार्केट ने कर रखा है। यहाँ से डाउनफॉल था, अभी भी मार्केट डाउन ट्रेंड में ही है। हम मार्केट को अप ट्रेंड में कब कंसीडर करेंगे? जो लॉन्ग कर लिए होंगे ना न्यूज़ देख के, उनका क्या हाल होगा वो देख लेना अभी आके। आपके लिए क्या होगा कि अप ट्रेंड में है मार्केट, मैं कैसे मान लूँ इसको? ये अभी भी डाउन ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में मार्केट तब जाएगी जब ये ये देखो लेवल मैंने मार्क करा, ये अपने आप आया ना, ये यहाँ से मैंने बोल रखा 19,585 के जब ऊपर मार्केट ट्रेड करना शुरू करेगी तब मैं इसको bullish मानूंगा। 19,350 एक ऐसा लेवल था जिसके ऊपर मार्केट में अप साइड का ट्रेड हम सोच सकते हैं, ठीक है। 19,350 जो हमारा लेवल था अप साइड के लिए सोच सकते हैं। अब आप देखना मार्केट 500 के आसपास जाएगी, वहां से रिजेक्शन लेगी। लेवल क्या है हमारा अपसाइड का मैक्सिमम 19,487। रिजेक्शन कहाँ से लेगी? 19,488, ठीक है। ये ये सीखना है आपको, ये सीखना है। ये यहाँ से रिजेक्शन ही लेगी। आप पॉजिटिव कब होगी? मान लिया दिन में यहाँ पे कैंडल निकाल लोगों को फंसाने के लिए, गिर जाएगी। पॉजिटिव होगी 19,585 के ऊपर, 88 मान लो, 19,588 के ऊपर पॉजिटिव होगी। जब भी इसको ब्रेक करेगी आपको nifty कहाँ मिलेगी? यहाँ पे मिलेगी। अगर इसको सस्टेन करी, ऊपर कैंडल पॉजिटिव ब्रेकआउट देती है, आपको 20,000 दिखाएगी। और जो 20,000 के अभी फिलहाल सपने देख रहा है वो 19,588 के बाद देखना, ठीक है। नहीं तो यहाँ से आपको ज़मीन दिखेगी। अभी तक जब तक इसको क्रॉस नहीं करेगी तब तक कोई bullish नहीं है nifty. सपना ही मत देखना अपसाइड का, अपसाइड का सपना देखना होगा तो यहाँ से लेके इसके ऊपर आप 500 के ऊपर ट्रेड कर सकते हो। और कहाँ तक? 555 तक। 20,000 के सपने छोड़ दो। जब आपको 19,555 के आसपास ब्रेक करती हुई मिल जाए, ब्रेक कर दिया एकदम से मार्केट ने, तो आपको वैसे ही ट्रेड मिल जाएगा 30-40 पॉइंट का अपोजिट डायरेक्शन का, 100% मिलेगा। वहां सिर्फ ट्रैप करेगी, एकदम से नहीं आ जाएगी bullish में। यहाँ तो बहुत सारे बायर सेलर बैठे हुए हैं ना, यहाँ तो आपको एंट्री ऐसे मिलेगी नहीं अपसाइड के लिए। यहाँ तो फंसाएगी, थोड़ा सा ऊपर मूव देगी, फिर ब्रेक करेगी।
अगर ऊपर सस्टेन करेगी फिर यहाँ तक जाएगी, फिर इसको कोई नहीं रोक सकता। तो इस हिसाब से प्लान करेंगे हम नेक्स्ट पूरे मंथ के लिए सितंबर में, ये ध्यान रखना। इसके नीचे अगर मैं नेगेटिव ही हूँ और एक मैंने बताया था अपने मंडे को लो एक बना के आई है 19,223, इस पर भी नज़र रखना क्योंकि सबको ऊपर के सपने दिखा के ज़मीन पे पटक देगी, ऐसे तो फंसते हैं। सो, इतना ही रखते हैं वीडियो में कल के लिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपकी टेंशन है और लर्निंग मेरी टेंशन है। Bye bye, take care.